आज की वीडियो में हम आपको ऐसी पांच बेस्ट मूवीज़ रिकमेंड करेंगे जो हिंदी में netflix पे अवेलेबल है, क्योंकि netflix दो दिन 5th and 6th of December के लिए फ्री है। पहले नंबर पे है Eternal Sunshine of the Spotless Mind. ये 2004 की American science fiction romantic drama film है। इसे Academy Award for best original screenplay भी मिला है। आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग है 8.3 आउट ऑफ 10। ये स्टोरी है एक कपल की जो एक दूसरे के साथ अच्छा वक्त गुजारते हैं। सब कुछ परफेक्ट होता है, लेकिन कुछ टाइम बाद वो अलग हो जाते हैं और एक दूसरे को अपनी मेमोरी से इरेज कर देते हैं। स्टोरी इंटरेस्टिंग तब होती है जब दोबारा वो उसी तरीके से मिलते हैं और एक बार फिर उन्हें प्यार हो जाता है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिल्म को डायरेक्ट किया गया है जो इसे टॉप रेटेड मूवी बनाता है। सेकंड नंबर पे है रात अकेली है। 2020 की ये फिल्म एक क्राइम थ्रिलर ड्रामा है। आईएमडीबी पे इसे रेटिंग मिली है 7.3 आउट ऑफ 10। ये स्टोरी है एक पुलिस ऑफिसर की जो इन्वेस्टिगेट करता है एक न्यूली मैरिड लैंडलॉर्ड की मौत को। इन्वेस्टिगेशन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है विक्टिम्स की सीक्रेटिव फैमिली की वजह से। फिल्म की शुरुआत होती है एक ट्रक के कार का पीछा करने से। ट्रक उस कार को टक्कर मार देता है और कार पलट जाती है। कार में ड्राइवर के साथ एक औरत भी होती है जिसे एक आदमी बेरहमी से मार देता है और दोनों की बॉडीज़ एक फैक्ट्री में ले जाके एसिड से जला देता है। जलाते वक्त उसके खुद के हाथों पे एसिड गिर जाता है। पाँच साल बाद इंस्पेक्टर जतिन यादव को रघुवीर सिंह का high profile murder case investigate करने को दिया जाता है। जतिन को पता चलता है कि रघुवीर सिंह का मर्डर उसके ही गन से हुआ है, वो भी उसकी शादी की रात पे। वो हैरान होता है उसकी फैमिली की साइलेंस पे और कोई जानकारी ना होने पे। बाकी केस कैसे सॉल्व होता है ये जानने के लिए इस मूवी को ज़रूर देखें। नंबर थर्ड पे है द किसिंग बूथ 2, जो सीक्वल है किसिंग बूथ मूवी का। ये मूवी 2020 की अमेरिकन टीन रोमांटिक कॉमेडी है। आईएमडीबी पे इसे 5.8 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। फिल्म स्टार्ट होती है एली से, जो नोआ के हार्वर्ड जाने से पहले उससे साथ बिताए अच्छे वक्त की बात करती है। एली का सीनियर ईयर स्टार्ट होता है। उसके क्लासमेट्स गॉसिप करते हैं कैसे उसका और नोआ का ब्रेकअप होगा। ये सुन के एली नोआ का इंस्टाग्राम चेक करती है और क्लोई नाम की एक लड़की को उसकी फ्रेंड लिस्ट में पाती है। एली और ली एक बार फिर किसिंग बूथ प्लान करते हैं चैरिटी फेयर के लिए। ली एली से कहता है कि वो मार्को, जो कि कॉलेज में नया और एक अट्रैक्टिव लड़का है, उसे कन्विंस करे बूथ में पार्टिसिपेट करने के लिए। एली मार्को को एक डांस कंपटीशन में हरा के उसे कन्विंस कर लेती है। नोआ एली को सजेस्ट करता है हार्वर्ड में अप्लाई करने के लिए, जो एली के प्लान से क्लैश करता है। एली ली के साथ यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में पढ़ना चाहती है, जहां उसकी और ली की मॉम्स फ्रेंड्स बने थे। एली ली को बिना बताए नोआ से बॉस्टन में मिलती है, उसके कुछ नए फ्रेंड्स और क्लोई के साथ। बाकी की स्टोरी जानने के लिए आप इस मूवी को ज़रूर देखें।
नंबर फोर्थ पे है एक्सट्रैक्शन मूवी। अगर आप पंकज त्रिपाठी और रणदीप हुडा के फ़ैन हैं तो ये मूवी आपको बेशक पसंद आएगी। इसको 6.7 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है आईएमडीबी पे। एक्सट्रैक्शन 2020 की अमेरिकन एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसमें दिखाया गया है कैसे एक इंडियन ड्रग डीलर जो काफ़ी टाइम से जेल में है, उसके बेटे ओवी को पुलिस ऑफिसर्स किडनैप कर लेते हैं, जो कि एक राइवल आमिर आसिफ के लिए काम करते हैं। टेलर रेक एक ब्लैक मार्केट मिलिटेंट है, जिसे हायर किया जाता है ओवी को ढाका से रेस्क्यू करने के लिए। रेक अपनी टीम के साथ प्लान बनाता है। इस मूवी में एक्शंस भर के मिलेंगे जो आपको एवेंजर्स जैसी मूवी या पबजी की याद दिला सकते हैं। एक्शंस के साथ थोड़े इमोशंस का भी कॉकटेल देखने को मिलेगा, जहां बाप बेटे के रिश्ते पे फोकस किया गया है। तो एक बार ज़रूर इस मूवी को देखें। लास्टली नंबर फाइव पे है द हाफ ऑफ इट. 2020 की ये अमेरिकन कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो फर्स्ट मई 2020 को रिलीज़ हुई थी। ये कहानी एक लड़की की है जिसका कोई दोस्त नहीं है और वो स्क्वेमिश के एक छोटे से टाउन में रहती है। वो अपने विडोड फादर के साथ रहती है और ज़्यादातर काम खुद ही करती है। इस मूवी को आईएमडीबी पे रेटिंग मिली है 6.9 आउट ऑफ 10। इस कहानी में पॉल एक फुटबॉल प्लेयर है जो एली को अप्रोच करता है उनके स्कूल की सबसे खूबसूरत लड़की को लव लेटर लिखने के लिए। एली सीक्रेटली एस्टर यानी कि उस लड़की को पसंद करती है और इसलिए पहले वो इस काम के लिए मना कर देती है। लेकिन ये जानने के बाद कि उसकी इलेक्ट्रिसिटी शट ऑफ हो जाएगी अगर उसने मिनिमम पेमेंट नहीं किया, वो ये काम करने के लिए राज़ी हो जाती है। कुछ देर स्टोरी में आगे बढ़ने पर दिखाया जाता है कि पॉल और एली की अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। पॉल और एली एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब दोनों लड़कियां एक दूसरे में इंटरेस्ट लेने लगती हैं। काफ़ी अच्छी तरह से स्टोरी को डायरेक्ट किया गया है और आपको एक बार इस मूवी को ज़रूर से देखना चाहिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।